हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे CrpC की धारा 115 के बारे में। यदि आप CrpC से रिलेटेड पिछली धाराओं का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें। आई बटन पर क्लिक करेंगे तो यहां से आपको CrpC के पिछले वीडियो मिल जाएंगे। हम बात करते हैं CrpC की धारा 115 के बारे में। ये कहती है व्यक्तिक हाजिरी से अभिमुक्ति देने की शक्ति, यानी कि कोई न्यायालय, कोई मजिस्ट्रेट किसी व्यक्ति को व्यक्तिगत रूप से यानी कि व्यक्तिगत रूप से हाजिर होने के लिए ना कहते हुए किसी pleader के माध्यम से यानी कि किसी वकील के माध्यम से उपस्थित होने के लिए कह सकता है, यानी कि उसकी व्यक्तिगत हाजिरी माफ कर सकता है ऐसे समय में जब न्यायालय को ऐसा कोई कारण दिखता है, ऐसा कोई कारण नजर आता है जिसके कारण से वह व्यक्ति समक्ष प्रत्यक्ष रूप से न्यायालय के समक्ष, मजिस्ट्रेट के समक्ष उपस्थित नहीं हो सकता है। ऐसे यदि कारण हैं तो वर तो फिर मजिस्ट्रेट जो है ऐसे व्यक्ति को व्यक्तिगत रूप से हाजिर होने के से मुक्ति दे सकता है, प्रत्यक्ष रूप से हाजिर होने से मुक्ति दे सकता है और कह सकता है कि भैया आप जो है किसी pleader के माध्यम से, किसी वकील के माध्यम से न्यायालय में उपस्थित हो जाएं, यानी कि आपका वकील खड़ा कर दो, वकील को हम समझ लेंगे, वकील से हम बात कर लेंगे, आप यदि नहीं आ सकते तो कोई बात नहीं है। इस प्रकार की बात न्यायालय कर सकता है। तो ऐसे समय में न्यायालय को दिखना चाहिए व्यक्ति प्रत्यक्ष रूप से क्यों हाजिर नहीं हो सकता है। कारण हो सकता है किसी व्यक्ति की तबीयत खराब हो सकती है, कोई गंभीर बीमारी से ग्रसित हो सकता है, किसी के घर में कोई व्यक्तिगत रूप से बीमार हो सकता है, या अन्य कोई कारण हो सकते हैं, कोई शादी ब्याह हो सकते हैं, या ऐसा कोई भी कारण हो सकता है। मान लेते हैं कि किसी व्यक्ति को पुलिस ने ही जो है गिरफ्तार करके रखा हुआ है, तब ऐसे समय में वह व्यक्ति उपस्थित कैसे होगा? तो वह किसी वकील के माध्यम से यानी कि वकील को खड़ा कर देगा, या किसी की तबीयत खराब है, गंभीर बीमारी से ग्रसित है, कोई शादी ब्याह के कार्यक्रम आ गए, या किसी भी कारण कारण से वह उपस्थित नहीं हो सकता है, तब ऐसे समय में न्यायालय कह सकता है कि आप अपना वकील खड़ा कर दो, हम वकील से ही बात कर लेंगे। यानी कि प्रत्यक्ष हाजिरी उसको नहीं भी मिलेगी मजिस्ट्रेट को तो चल जाएगा। किसमें ये बताती है CrPC की धारा 115। क्या लिखा हुआ है कि व्यक्तिगत हाजिरी से अभिमुक्त करने के लिए न्यायालय की शक्ति। मजिस्ट्रेट जो है, यदि मजिस्ट्रेट को पर्याप्त कारण दिखाई देता है तो वह ऐसे किसी व्यक्ति को जिससे इस बात का इस बात का कारण दर्शित करने की अपेक्षा की गई है। कौन सा कारण अपेक्षित की गई है, कौन सा कारण दर्शित करने की अपेक्षा की गई है? ऐसा कारण कि उस परिशांति कायम रखने या सदाचार के लिए बंध पत्र निष्पादित करने के लिए आदेश क्यों ना दे दिया जाए, यानी कि ऐसे व्यक्ति को ऐसा आदेश क्यों ना दे दिया जाए कि भैया तुम परिशांति कायम रखोगे। क्यों? क्योंकि तुम्हारे द्वारा शांति भंग किए जाने की संभावना है, तुम ऐसी शांति को भंग नहीं होने दोगे, क्यों ना ऐसा कारण दर्शित करते हुए आपसे बंध पत्र यानी कि बॉन्ड क्यों ना भरवा लिया जाए। ऐसा यदि कोई व्यक्ति है जो परिशांति भंग कर सकता है और वह न्यायालय में किसी कारण से उपस्थित नहीं होता है और न्यायालय को भी ऐसा दिखता है कि हाँ भाई ये व्यक्ति उपस्थित नहीं हो सकता है, तब ऐसे समय में न्यायालय जो है व्यक्तिगत रूप से हाजिर होने से ऐसे व्यक्ति को अभिमुक्त कर सकता है, मुक्त कर सकता है, छोड़ सकता है और कह सकता है कि आप जो है pleader के माध्यम से, pleader द्वारा यानी कि वकील के द्वारा हाजिर होने हो सकते हैं, इस प्रकार की अनुज्ञा दे सकता है, इस प्रकार की आज्ञा दे सकता है कि आप जो है वकील के माध्यम से न्यायालय में उपस्थित हो जाएं। प्रत्यक्ष रूप से उपस्थित ना हो लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से उपस्थित होना चाहिए। वकील खड़ा कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो आज की वीडियो में हमने हमने अध्ययन किया CrPC की धारा 115 के बारे में। यदि आप CrPC से रिलेटेड या आईपीसी से रिलेटेड समस्त धाराओं का अध्ययन करना चाहते हैं, पूरी की पूरी CrPC और पूरी की पूरी आईपीसी पढ़ना चाहते हैं, तो आप यहां पर क्लिक करें। आई बटन पर क्लिक करेंगे तो यहां से आपको पूरी की पूरी आईपीसी और पूरी की पूरी CrPC मिल जाएगी। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।